नमस्कार साथियों, मैं doctor Sumit Prajapati, MD scholar in काय चिकित्सा डिपार्टमेंट, आप सभी का Shivatva Ayurveda यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा है कि आप सभी सकुशल होंगे। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम COPD के ऊपर डिस्कस करेंगे, जिसका पूरा नाम होता है क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर। तो आइए शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि COPD क्या होता है। सबसे पहले हम इसके इंट्रोडक्शन के बारे में देखते हैं। तो COPD is a condition of two different diseases that often present simultaneously, यानी कि दो ऐसी अलग-अलग बीमारियां जो एक साथ देखने को मिलती है उस कंडीशन को COPD कहा जाता है। और वो बीमारियां कौन-कौन सी होती है? पहली होती है क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस और दूसरी होती है एम्फाइसीमा। लेकिन आज हम सिर्फ और सिर्फ क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस के बारे में ही पढ़ेंगे। क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, जैसा कि नाम से पता चल रहा है, it is a inflammation of bronchial tubules in lungs and mostly defined by clinical features like productive cough for 3 months in a year in continuously more than 2 years. यानी कि लगातार 2 साल के लिए किसी पेशेंट को प्रोडक्टिव कफ होगा और हर साल के अंदर उसको कम से कम 3 महीने के लिए वो कफ कंटिन्यूअसली परसिस्ट करेगा, तो उस कंडीशन को अपन क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस कहते हैं। इसके अलावा पॉजिटिव फैक्टर्स क्या-क्या होते हैं, तो सबसे मोस्ट कॉमन पॉजिटिव फैक्टर होता है स्मोकिंग, यानी जो पेशेंट सबसे ज्यादा स्मोकिंग करते हैं उनके अंदर क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस होने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं। इसके अलावा दूसरा मोस्ट कॉमन कॉज फैक्टर होता है environmental exposure to dust, silica और एनी एयर पॉल्यूटेंट्स, यानी कि एयर पॉल्यूशन की वजह से भी क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस देखने को मिलता है। इसके अलावा हम पैथोलॉजी के बारे में देखें तो सबसे पहले हमें एक नॉर्मल रेस्पिरेटरी एपिथेलियम के बारे में जानना जरूरी होगा, जिसमें हम देख सकते हैं कि एक नॉर्मल रेस्पिरेटरी एपिथेलियम में सबसे बाहर की, जैसे हम कह सकते हैं कि सबसे अंदर की साइड की जो लेयर होती है वो होती है म्यूकस मेम्ब्रेन। इसके अलावा ये इसके अंदर की जो मेम्ब्रेन होती है उसको हम pseudo stratified ciliated columnar epithelium बोलते हैं। इसके अंदर की साइड में जाएं तो लेमिना प्रोप्रिया की मेम्ब्रेन होती है, फिर स्मूथ मसल, फिर म्यूकस ग्लैंड और सबसे बाहर की पार्ट में कार्टिलेजेस देखने को मिलती है। जैसे कि यहाँ के ट्रेकिया में जो कार्टिलेजेस होती है वो भी ब्रोंकस ब्रोंक्योल्स तक हमें कार्टिलेज देखने को मिलती है। लेकिन पैथोलॉजी के अंदर अगर हम आगे बढ़े तो जब एयर पॉल्यूटेंट्स की वजह से या स्मोकिंग की वजह से जब स्मोक पार्टिकल्स इस सिलिएटेड कॉल्यूमनर एपिथेलियम के ऊपर आके इकट्ठा होते हैं तो इसको बहुत ज्यादा इरिटेट करते हैं और उस इरिटेशन की वजह से बहुत ही ज्यादा इन्फ्लामेशन उसके अंदर बिल्डअप होने लगता है। इन्फ्लामेशन की वजह से ये goblet cells and mucus glands के अंदर हाइपरट्रॉफी एंड हाइपरप्लेजिया देखने को मिलता है। और क्योंकि म्यूकस ग्लैंड में हाइपरट्रॉफी और हाइपरप्लेजिया की वजह से म्यूकस सिक्रेशन भी बहुत ज्यादा देखने को मिलता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि नॉर्मल एपिथेलियम में म्यूकस सिक्रेशन एक अप्रोप्रिएट अमाउंट में होता है, लेकिन क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में म्यूकस सिक्रेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। तो ये इसकी एक नॉर्मल पैथोलॉजी देखने को मिल सकती है। और इसमें देख सकते हैं कि आप goblet cells and mucus glands की भी आ, संख्या में वृद्धि हो गई है। इसके अलावा जो कि पहले मैंने समझाया है उसी को मैंने एक फ्लो चार्ट के रूप में दर्शाने की कोशिश की है कि because of chronic exposure of irritants like smoke particles and air pollutants, mucus glands and goblet cells undergoes into hypertrophy and hyperplasia that causes mucus buildup in air passages. And इसके अलावा और क्या क्या पैथोलॉजी देखने को मिलती है कि जो स्यूडो स्ट्रेटिफाइड कॉल्यूमनर एपिथेलियम होती है उसमें सिलियरी डिसफंक्शन हो जाता है। नॉर्मली सिलियरी जो सीलियाज होते हैं वो अपवर्ड डायरेक्शन में मूवमेंट करते हैं, जिसकी वजह से लंग्स के अंदर जो भी म्यूकस बिल्डअप होता है वो सीलियाज की वजह से अपवर्ड डायरेक्शन में आते हुए कफ के रूप में बाहर आ जाता है। लेकिन क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में सिलियरी डिसफंक्शन देखने को मिलता है, जिससे कि सीलिया जो स्यूडो स्ट्रेटिफाइड कॉल्यूमनर एपिथेलियम के ऊपर की साइड में जो सीलियाज होते हैं वो उनकी अपवर्ड डायरेक्शन रुक जाती है या वो बहुत ही ज्यादा कम हो जाती है, जिसकी वजह से म्यूकस जो होता है वो कफ के रूप में बाहर नहीं आ पाता और अंदर ही अंदर बिल्डअप होने लगता है, जिसकी वजह से रेस्पिरेटरी पैसेज नैरो होने के चांसेस होते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इस डायग्राम में जो नॉर्मल ब्रोंकस होता है उसकी ल्यूमेन बहुत बड़ी होती है, लेकिन क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में इरिटेंट्स की वजह से हाइपरट्रॉफी एंड हाइपरप्लेजिया की वजह से इसकी जो मसल लेयर होती है वो भी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और म्यूकस बिल्डअप भी बहुत ज्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से इसकी ल्यूमेन बहुत ज्यादा छोटी हो जाती है। और देखें तो mucus buildup can clog the air passage of bronchioles and leads to air trapping, यानी म्यूकस बिल्डअप होने की वजह से एयर ट्रैपिंग देखने को मिलती है। जैसे कि ये हवा अंदर आ तो जाती है लेकिन एक्सहेल करते टाइम पे म्यूकस बिल्डअप बहुत ज्यादा हो जाता है एंड ब्रोंकियल वॉल्स में कॉलेप्स होने लग जाती है, जिससे कि हवा अंदर ही अंदर फंसी रह जाती है, जिसको अपन एयर ट्रैपिंग बोलते हैं। इसके अलावा due to mucus plug less oxygen comes into alveoli, क्योंकि म्यूकस बहुत ज्यादा सिक्रेशन होने लग गया है, इसकी वजह से ऑक्सीजन अंदर तक नहीं जा पाती है, जो कि हाइपोक्सीमिया को डेवलप करता है and carbon mono carbon dioxide जो होती है वो बाहर नहीं आ पाती है एक प्रॉपर अमाउंट में, जिसकी वजह से हाइपरकैपनिया देखने को मिलता है पेशेंट में। इसके अलावा क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस की वजह से न्यूमोनिया होने के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं, क्योंकि म्यूकस बिल्डअप होता है तो जो भी इनहेलेशन की साथ में बैक्टीरियाज अंदर जाते हैं वो अंदर ही ट्रैप होने लग जाते हैं और वापस बाहर नहीं आ पाते हैं, जिसकी वजह से लंग्स के अंदर हमें न्यूमोनिया के होने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। साइन एंड सिम्टम्स की बात करें तो क्रॉनिक प्रोडक्टिव कफ, जो कि इसका एक डायग्नोस्टिक साइन कह सकते हैं, वो देखने को मिलता है कि chronic productive cough for three months in a year for continuously more than two years, ये देखने को मिलता है। इसके अलावा हाइपोक्सीमिया एंड हाइपरकैपनिया, यानी कि ऑक्सीजन की कमी की वजह से हाइपोक्सीमिया और CO2 की आ, बाहर निकलने की कमी की वजह से, यानी CO2 प्रॉपर रूप में बाहर नहीं आ पा रही है और अंदर ही अंदर CO2 बहुत ज्यादा बिल्डअप होने लग गई है, उसकी वजह से हाइपरकैपनिया देखने को मिलता है। इसके अलावा साइनोसिस यानी ब्लूइश डिस्कलरेशन देखने को मिलता है पेशेंट्स में, जिसकी वजह से हम क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस के पेशेंट्स को ब्लू ब्लोटर्स भी बोलते हैं। इसके अलावा फिजिकल एग्जामिनेशन करें तो फिजिकल एग्जामिनेशन में हमें सबसे पहले इंस्पेक्शन करना होगा और इंस्पेक्शन करें तो क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस के पेशेंट या फिर COPD के पेशेंट्स जो होते हैं उनमें पर्स्ड लिप ब्रीदिंग देखने को मिलती है। यानी पर्स्ड लिप ब्रीदिंग में क्या होता है कि पेशेंट जो होता है वो इनहेल तो आसानी से कर पाता है, लेकिन एक्सहेल करने में उसको बहुत ज्यादा दिक्कत होती है या वो बहुत लंबे टाइम तक एक्सहेल करता है। ऐसा क्यों करता है? क्योंकि पेशेंट को ऑक्सीजन डिमांड को कंपेंसेट करने के लिए ये टेक्निक अपनानी पड़ती है। ऐसा क्या होता है कि जब ऑक्सीजन अंदर प्रॉपर तरीके से जा नहीं पाती है म्यूकस बिल्डअप की वजह से, तो जो भी एयर वो अंदर खींचता है तो पेशेंट सोचता है कि कम से कम काफी देर तक वो ऑक्सीजन उसके लंग्स के अंदर पड़ी रहे, ताकि ऑक्सीजन का जो डिफ्यूजन होता है एल्वियोलाइज के अंदर वो लंबे टाइम तक हो सके और पेशेंट को साइनोसिस होने वाली कंडीशन से बचा जा सके। इसलिए पेशेंट थोड़ी देर लंबे टाइम के लिए, यानी लंबे टाइम के लिए एक्सहेल करता है, जिससे कि ऑक्सीजन जो होती है वो लंग्स के अंदर काफी टाइम तक पड़ी रहती है और उसका यूज बहुत अच्छे तरीके से हो पाता है। इसीलिए उसके अंदर पर्स लिप ब्रीदिंग देखने को मिलती है। इसके अलावा और इंस्पेक्शन करें तो पेशेंट का बैरल शेप चेस्ट भी देखने को मिलता है, जिसके अंदर पेशेंट का एंटीरोपोस्टीरियर डायामीटर इंक्रीज देखने को मिलता है। और इंस्पेक्शन करें तो पेशेंट जो होता है वो इजीली फैटीग हो जाता है, थोड़ा सा भी चलेगा तो उसमें थकान महसूस होगी। ऑर्थोपनी होता है, पेशेंट को सांस लेने में बहुत ज्यादा पेनफुल कंडीशन होती है एंड प्रोलॉन्ग एक्सपायरेटरी टाइम होता है। जैसे मैंने आपको पर्स लिप ब्रीदिंग में बताया था कि पेशेंट जो होता है वो इनहेल तो बहुत आसानी से या कम टाइम में कर लेता है, लेकिन एक्सहेल वो थोड़े लंबे टाइम तक करता है। और फिजिकल एग्जामिनेशन देखें तो उसका नेक्स्ट पॉइंट आता है पेल्पेशन। तो पेल्पेशन करेंगे तो पेशेंट का चेस्ट जो होगा वो यूनिलेटरली या बाईलेटरली उसकी मूवमेंट कम देखने को मिलेगी। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, जब हम किसी पेशेंट के बैक साइड में हम अपनी दोनों हथेलियों को रखकर उसको सांस लेने के बोल, बोलते हैं, तो हमारे दोनों अंगूठों के बीच में जितना ज्यादा एक्सपेंशन या गैप आएगा पेशेंट उतनी ही अच्छे तरीके से सांस लेता है। लेकिन क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में क्योंकि पेशेंट सही तरीके से सांस ले नहीं पाता है या ले सकता है तो ज्यादा देर तक छोड़ नहीं पाता है, तो उसकी वजह से उसकी जो एक्सपेंशन होता है चेस्ट का वो हमें कम देखने को मिलता है। जो नॉर्मल पेशेंट में हमें चेस्ट एक्सपेंशन ज्यादा देखने को मिल रहा था वो ही क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में हमें कम एक्सपेंशन देखने को मिलता है, और ये एक्सपेंशन बाइलेटरली या यूनिलेटरली हो सकता है। इसके अलावा फिजिकल एग्जामिनेशन देखें तो परकशन करेंगे तो हाइपर रेजोनेंस साउंड्स हमें देखने को मिलेगी। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि पेशेंट के अंदर पेशेंट के लंग्स के अंदर एयर ट्रैपिंग होने लगती है और एयर जो होती है वो रेजोनेंस साउंड उत्पन्न करती है। इस वजह से पेशेंट में हाइपर रेजोनेंस देखने को मिलता है क्योंकि एयर ट्रैपिंग बहुत ज्यादा हो गई है लंग्स में। और ऑस्कल्टेशन करेंगे तो हमें wheezing sounds and crackle sound सुनने को मिल सकते हैं। नॉर्मली लोगों को पता नहीं होता है कि वीजिंग साउंड या क्रैकल साउंड किस तरीके से सुनाई जाती है या किस कैसे सुनती है, तो उसके लिए मैंने कुछ ऑडियो क्लिप्स तैयार की है, जैसे कि पहले हम वीजिंग साउंड सुनते हैं। ये साउंड जो है ये वीजिंग साउंड की है। पेशेंट जब इनहेल या एक्सहेल करता है तो एक सीटी के जैसी आवाज आती है जिसको हम वीजिंग साउंड बोलते हैं। अब जो साउंड आएगी वो क्रैकल साउंड है। ये क्रैकल साउंड्स है। ऐसा लगता है जैसे कि वेलक्रो को हम जिस तरीके से एक दूसरे से अलग करते हैं तो जिस तरीके की साउंड आती है वो क्रैकल साउंड होती है। ये दोनों टाइप की साउंड्स हमें क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस के पेशेंट्स में देखने को मिल सकती है। अब हम इसके डायग्नोसिस की तरफ देखें कि हम कैसे पता करेंगे कि कोई पेशेंट क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस का है या नहीं है या COPD का है या नहीं है, तो उसके लिए हमें उसकी हिस्ट्री देखनी पड़ेगी और हिस्ट्री में हमें उसकी स्मोकिंग की हिस्ट्री हमेशा देखने को मिलेगी। क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस का पेशेंट 90% जो पेशेंट्स होते हैं वो उनके अंदर स्मोकिंग की history for a long period of time smoking की हिस्ट्री देखने को मिलती है। इसके अलावा फैमिली हिस्ट्री भी देखने को मिल सकती है कि उसकी फैमिली हायरार्की जो होती है उसके अंदर किसी न किसी पेशेंट को क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम हुई होगी। और क्रॉनिक प्रोडक्टिव कफ जो कि इसका एक डायग्नोस्टिक साइन है, एक ऐसा साइन है जिसकी वजह से हमें पता कर सकते हैं कि ये क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस है या नहीं, तो वो होता है कि क्रॉनिक प्रोडक्टिव कफ होती है more than three months in a year for continuously two years.
इसके अलावा हम पेशेंट का पीएफटी करवा सकते हैं, यानी पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट करवा सकते हैं, जो कि किसी भी टाइप की रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम को डायग्नोस करने के लिए गोल्ड स्टैंडर्ड टेक्निक होती है। पीएफटी किस तरीके से किया जाता है, अपन को किस तरीके के उसके अंदर मेजरमेंट्स देखने को मिल सकते हैं, उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है, जो कि नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको जरूर बताऊंगा कि पीएफटी किस तरीके से हम करते हैं, उसको कैसे पढ़ सकते हैं। इसके अलावा पेशेंट का टीएलसी यानी total lung capacity and residual volume जो होगा वो हमें बढ़ा हुआ देखने को मिलेगा, इंक्रीज्ड नेचर में देखने को मिलेगा। ऐसा क्यों होता है? जबकि क्रॉनिक उसको वो सही से सांस नहीं ले पा रहा है तो उसका तो लंग वॉल्यूम हमें कम मिलना चाहिए, नॉट जनरली ऐसा पे लोग सोचते हैं। लेकिन क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस या COPD के पेशेंट स्पेशली उसके अंदर total lung capacity and residual volume बढ़ा हुआ मिलता है। जैसा कि मैंने आपको पैथोलॉजी में बताया था कि म्यूकस बिल्डअप की वजह से एयर जो ट्रैपिंग होती है वो बहुत ज्यादा होती है, यानी एल्वियोलाइज के अंदर एयर ट्रैपिंग इतनी ज्यादा हो जाती है कि एल्वियोलाइज फूल जाती है हद से ज्यादा और वो प्रॉपर तरीके से एक्सहेल नहीं हो पाती है। इस वजह से एयर ट्रैपिंग होने की वजह से लंग्स का total lung capacity and residual volume बढ़ा हुआ मिलता है। और क्योंकि ऑक्सीजन प्रॉपर तरीके से अंदर जा नहीं पा रही है एंड CO2 प्रॉपर तरीके से बाहर आ नहीं पा रही है, इस वजह से पेशेंट में ऑक्सीजन सेचुरेशन कम देखने को मिलता है। और डायग्नोसिस करने के लिए हम पेशेंट का chest x-ray and HRCT of thorax यानी हाई रेजोनेंट कंप्यूटेड टोमोग्राफी करवा सकते हैं। तो आज का जो वीडियो था वो हमने COPD के COPD के पहले पार्ट का वीडियो बनाया है, जिसमें मैंने क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस को एक प्रॉपर तरीके से समझाने की कोशिश की है, जिसमें क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस क्या होता है, उसकी जनरल पैथोलॉजी क्या होती है, उसमें क्या-क्या साइन एंड सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं और उसके अंदर हमें किस तरीके से डायग्नोसिस किया जा सकता है, ये मैंने आपको एक शॉर्ट तरीके से बताने की पूरी पूरी कोशिश की है। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। इसके आगे का जो वीडियो है जिसके अंदर हम एम्फाइसीमा के बारे में पढ़ेंगे, वो COPD के पार्ट टू के अंदर मैंने उसका वीडियो बनाया है, जो कि जल्दी ही अपलोड हो जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। Thank you so much and please like, share and subscribe for my channel. Thank you so much.